तीन लोग यहां आये थे, यहां बाहर से सूचना दे दिया कि मिलना है हमें सुक्देव सिंग जी से, तो सुक्देव सिंग जी से उनका जो सेक्यूरिटी है, बोजा के पूछ लिया, तो उनका अनुमती मिलने के बाद तीनों लोग अंदर गया, वहां करीबन 10-11 मिनिट उनक के उपर फायरिंग किया, उस फायरिंग में सुक्देव सिंग जी का डेथ हो गया, उनके बगल में जो सेक्यूरिटी खड़े था, उनके भी गोली लग गया, वह अभी हॉस्पिटल में, ICU में है, और इस क्रॉस फायर में, क्रॉस फायर के दवरान तीन हमलावारों में एक क भी डेथ हो गया, तो वो जिसका डेथ हो गया, उनका नाम है नवीन सिंख, शेथावत, वो है यहां का मूल रूम से शापुरा के कास्प, पास का रने वाला है, और अभी जेपूर में निवास कर रहा है, यह कोई दुकान करता है, कोई चोटा माटा कपटे का दुकान करता तो जो भी हो हम उसका उस लीड है, हमारे पास CCTV का फुटेज है, जो टोटल खडना करम है, वो CCTV में कईद हो गया है, और अभी उसी का चल रहा है हम, जो जितना भी साक्षिया और सूचना है हमारे पास है, उसे उम्मीद है कि बहुत जल्दी हम बाकी दोनों को भी चिन्नित करेंगे और इसके पीछे जो भी इसका प्लाइनिंग किया है, उधर तक हम जल्दी पहुंच जाए, जो यहां से जब भाग रहा था, यहां से जब जा रहा था, तो उनको एसकेप के लिए गाड़ी ले नहीं पाया, क्योंकि जिस ने गाड़ी लेके आया था, उनका क्रॉस पायर में म्रतिव हुआ, तो उनको गेट अवे के लिए एक स्कूटी छीनके वो स्कूटी में भग गया,